Hi friends, मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज मैं अपने इस वीडियो में आपको लटकन बनाना बताऊंगी। बहुत ही खूबसूरत लटकन है। यहाँ पे देखिए ग्रीन कपड़ा जो ली हूँ मैं, इसकी लंबाई चौड़ाई सवा दो इंच है और यहाँ पे रेड वाले की लंबाई चौड़ाई सवा तीन इंच और ये जो येलो है इसकी लंबाई चौड़ाई चार इंच ली हूँ मैं। और इसके साथ एक अस्तर भी ले लेना है, बाकी जो दो है इसमें अस्तर नहीं लगेगा। अब यहाँ पे एक सुई ले ली हूँ मैं। आप इस तरह का कोई भी सामान ले सकती हैं जिससे कि मतलब इस तरह से इसको मोड़ा जा सके और उसके बाद इस तरह से इसका डिज़ाइन बनेगा। आप देख सकती हैं कैसे मैं बना रही हूँ। वीडियो को लास्ट तक देखिए, स्किप करके देखेंगी तो कुछ भी समझ में नहीं आएगा। बहुत ही खूबसूरत लटकन है, बनने के बाद आप देख सकती हैं। यहाँ पे देखिए मैं इस तरह का तीन चार तैयार कर ली हूँ। अब इसके बाद ये जो रेड वाला कपड़ा है इसको लूँगी मैं और इस तरह से त्रिकोण में फोल्ड करके कटिंग कर लेना है, जिससे कि नीचे की साइड में गोल शेप आ जाए और किनारे में सिलाई कर लेनी है। कि सिलाई कर लेने के बाद आपको सीधा करना है। तो मैं यहाँ पे देखिए सीधा कर ले रही हूँ। इसका जो नोक है बाहर निकाल लेना है। अब ये हो गया है। अब इसके बाद इस कपड़े का क्या करना है मैं आपको बताती हूँ, देखते रहिए वीडियो को लास्ट तक। इस तरह से अस्तर और ऊपर वाला कपड़ा दोनों एक साइज में रख लेना है और ऐसे त्रिकोण में रख करके दबा लेना है, निशान बन जाएगा। फिर यहाँ से निकाल देना है, अलग करना है। फिर इसे भी गोल कर देना है नीचे की साइड में, जैसे रेड वाले कपड़े को की थी मैं, सेम उसी तरह से ये भी होगा। अब इसके बाद ऊपर वाला कपड़ा साइड करूँगी और ये जो डिज़ाइन ग्रीन का बनाई थी इसको लेना है और अलग कर लूँगी मैं, क्योंकि एक में जॉइंट है। अब इसको इस तरह से सिलाई कर लेना है, अस्तर वाले कपड़े पे रख करके सिलाई करनी है। तो आप देख सकते हैं किस तरह से मैं कर रही हूँ। ये हो गया है। अब इसके बाद ये जो ऊपर का कपड़ा है इसको इस तरह से रख करके सिलाई करना है। देखिए इस तरह से बराबर करके रखना है और सिलाई भी बराबर में होनी चाहिए, कपड़ा इधर उधर नहीं होनी चाहिए। यहाँ पे देखिए ये हो गया है। अब एक बार और सिलाई मैं कर लूँगी जिससे कि ये बाद में खुले ना। अब इसको सीधा कर लेना है। सीधा कर लेने के बाद फिर साइड में मैं सिलाई कर लूँगी इसमें। आप देख सकती हैं सीधा करने के बाद इस तरह से ये दिखेगा। अब इसके बाद किनारे में सिलाई कर ली हूँ मैं। अब आगे क्या करना है
आप देखते रहिए। यहाँ पे टेरिकोट का जो रुई आता है उसको ले ली हूँ और बीच में जो रेड वाला बनाई थी इसके अंदर मैं रख ली हूँ, देखिए इस तरह से। और सुई धागे से ऊपर का ये जो मुंह खुला हुआ है इसको पैक कर देना है। देखिए इस तरह से पैक कर देने के बाद इसको मैं यहाँ पे रख लेती हूँ। डोरी अब इसके बाद ले लेना है। तो देखिए यहाँ पे मैं डोरी ले ली हूँ। डोरी के एक किनारे में एक या दो गांठ लगा लेनी है। देखिए किस तरह से मैं लगा रही हूँ और कहाँ लगा रही हूँ, आप देखते रहिए वीडियो को। तो यहाँ पे देखिए मैं किनारे में लगा ली हूँ और इसको अंदर की तरफ रखना है। और इसके बाद ये जो सुई और धागा है इसी की सहायता से यहाँ पे बांध लेना है इसको, जिससे कि ये खुले ना। तो ये हो गया है। अब इसके बाद धागे को अलग करूँगी मैं। देखिए इस तरह से कर लेने के बाद ये जो येलो और ग्रीन का डिज़ाइन बनाई हूँ इसको इस तरह से रख करके फिर सिलाई कर लेनी है। आप देख लीजिए किस तरह से मैं की हूँ। अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है तो कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकती हैं मेरे से। तो देख सकती हैं कितना खूबसूरत लटकन बन करके तैयार हुआ है। अब इसमें आप स्पार्कल या स्टोन कुछ भी लगा सकती हैं। नीचे की साइड में जो रेड कलर का कपड़ा का बनाई हूँ वहाँ पे आप स्टोन या कुछ भी लगा सकती हैं। मैं यहाँ पे स्पार्कल लगा ली हूँ। आप देख सकती हैं यहाँ पे मैं तीन चार इस तरह का लटकन बना करके तैयार कर ली हूँ। देखिए कितना खूबसूरत लटकन है। तो मेरी वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइए। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिए, शेयर करिए। मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन भी प्रेस करिए, जिससे मेरी सारी वीडियो इस तरह की आसानी से आप तक पहुंच सके। Thank you video देखने।